Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Indian navy tradesman mate exam 2021 के बारे में। गाइस, जब से मुंबई एग्ज़ाम डेट ख़त्म हुई है तब तक हम सिर्फ एक ही चीज़ का वेट कर रहे हैं, वो रिज़ल्ट का। हालांकि अब इंडियन नेवी ज़्यादा समय नहीं लगाएगी, आप सबके रिजल्ट को लेकर जल्दी रिजल्ट पब्लिश करने वाली है इंडियन नेवी। इससे पहले काफ़ी सारा इशू है, खास करके मेडिकल फिटनेस को लेकर। मेडिकल सर्टिफिकेट का काफ़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें मेडिकल क्या होगा, कैसे होगा, मेडिकल वहाँ होगा कि मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा के ले जाना है आपको, और S T S C O B C जो कास्ट सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल का स्टेट का क्या लगने वाला है, ये सारी चीज़ें मैं महत्वपूर्ण चार डॉक्यूमेंट्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ। चार चीज़ें जो जो भी फॉर्म फिल किए हैं वो रेडी कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में इंडियन नेवी आपको मौका नहीं देगी। जैसे ही इसकी रिजल्ट आती है जस्ट आपकी यहाँ पर जो है वो डीवी स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि document verification. क्योंकि 2019 के भरोसे मत रहिएगा। 2019 में वैकेंसी जो रिलीज आई वेटिंग लिस्ट वालों का, तो एक महीने बाद जो है डीवी स्टार्ट होगा, because Covid nineteen के कारण ही डिले हुआ। लेकिन इंडियन नेवी कभी लेट नहीं करेगी। जैसे आपकी रिजल्ट जारी होगी, आ, कुछ दिन समय मिलेगा, लगभग एक हफ्ते का, उसके बाद आपकी डीवी प्रोसेस आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो होपफुली जल्दी आप रेडी कर लो या फिर आप समझ लो, ताकि आपको रेडी करने में आसानी हो, तो ज़्यादा बड़ा इशू नहीं होगा एज अ जब रिजल्ट आए तो। तो जितने भी candidate Indian navy tradesman mate का एग्ज़ाम दिए हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, चाहे वो किसी भी फील्ड से बिलोंग करते हैं और किसी भी एरिया से, यानी कि मुंबई वगैरह कहीं से भी। चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, ये वीडियो अगर यूजफुल जरा सा भी लगे देखने के बाद वीडियो को लाइक एंड शेयर दोस्तों तक जरूर कीजिएगा। तो एक बार डॉक्यूमेंट्स आप देख लीजिए। सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले number one all essential documents, यहाँ पे एसेंशियल नहीं एसेंशियल होगा। उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट, ये काफ़ी बड़ा इशू है, ध्यान से सुनिएगा। हेल्थ इशू यानी कि क्या क्या आपका फिट होना चाहिए, काफ़ी कमेंट आ रहा था दांत के बारे में, किसी का टैटू के बारे में, आ, बाल के बारे में, कान के बारे में, ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूंगा। उसके बाद हाइट का, वेट का, चेस्ट का और कास्ट सर्टिफिकेट, ये चलिए हम डिस्कस करने वाले हैं। मैं यहाँ पर सबसे पहले इसेंशियल सर्टिफिकेट डिस्कस कर देता हूँ। जो भी आपका सबसे पहले अपने टेंथ की टोटल सर्टिफिकेट रेडी कर लीजिएगा, टेंथ का मार्कशीट और टेंथ का सर्टिफिकेट रेडी होगा, जानता हूँ कमेंट करने की ज़रूरत नहीं है। आईटीआई का आईटीआई का ऑल इंक्लूडेड मार्कशीट, ये ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। अलग अलग मार्कशीट वहाँ पे ना लेकर जाएं, नहीं तो आपको बात भी सुननी पड़ सकती है। रिजेक्ट तो नहीं करेगी लेकिन ज़्यादा फटकार आपको लगाएगी, इसीलिए इंक्लूडेड सर्टिफिकेट, इंक्लूडेड मार्कशीट और सर्टिफिकेट जो है वो कॉलेज से अभी तक नहीं लिए हैं तो जाकर ले लीजिए, ये बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि बहुत बड़ा इशू हो जाएगा गाइस यहाँ पर, क्योंकि उतना टाइम नहीं होगा आपका रीचेक करने के लिए जल्दी जल्दी चेक करते हैं, निकालते हैं उसमें, क्योंकि इसेंशियल क्वालिफिकेशन में ध्यान पहले दिया जाता था। और आपके जो भी है जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड हो गया, और ज़्यादा ज़्यादा कुछ नहीं, इसमें ज़्यादा एसेंशियल जो आपका रेसिडेंटल सर्टिफिकेट ये सब कुछ नहीं देखा जाएगा। सिंपली इसेंशियल मतलब आपकी क्वालिफिकेशंस की सर्टिफिकेट। उसके बाद आ जाते हैं हम यहाँ पर हेल्थ के बारे में। देखिए हेल्थ के बारे में ऐसा नहीं है कि आपको पूरा फिट चाहिए बिल्कुल एक एक्टर जैसा, ऐसी बात कुछ नहीं है। जनरली आपको कोई भी बीमारी नहीं होनी चाहिए बॉडी में, जैसे कि पहले अगर दो तीन दिन पहले बुखार हो उसका भी नॉर्मल चलता है, बीपी वगैरह हाई वगैरह सादा ये सब चीज़ में थोड़ी सी परेशानी होती है। दांत का प्रॉब्लम यहाँ पे काफ़ी हो रहा है, जैसे कि अगर किसी का दांत ज़्यादा हिल रहा है वगैरह तो निकलवा दीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि ज़्यादा ख़राब है तो ही निकलवाना, ये नहीं कि थोड़ा सा हिल रहा बस निकलवा दो। थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, एकदम पूरा खोखला हो जाता है जो उस तरह से हो गया सड़ जाने के कारण, तो निकलवा दीजिए। और जिनका निकल चुका उसका कोई भी दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ये भी कमेंट आ रहा था सर मेरा दांत निकल गया तो इशू होगा, ऐसा कुछ नहीं इशू होने वाला है, दांत से लेकर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आएगी भी, जैसे कि किसी का वहाँ पर दांत प्रॉब्लम आएगी तो वो बोल देंगे, उसके लिए टाइम दिया जाता है, ये नहीं कि दांत के लिए रिजेक्ट कर दिया जाता है। कान साफ होना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है वो होनी चाहिए। और चेस्ट में ज़्यादा पेन वगैरह जो होता है, हार्ट प्रॉब्लम होते होता है कई सारे का, मतलब पेन होता है, हार्ट का ज़्यादा इशू नहीं, तो उसमें दिक्कत आ जाती है फेफड़ों के लिए, तो वो ज़रा चेकअप कर लीजिएगा। और कोविड का इशू नहीं होना चाहिए। उसके बाद कोई एक्स्ट्रा नहीं, हाथ टेढ़ा है सीधा है, इसका ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन टैटू वालों का इशू होगा तो टैटू देख लीजिएगा, ज़्यादा टैटू मतलब बड़ा वगैरह नहीं होना चाहिए, नॉर्मल सा एकदम बिंदु साइज़ का कुछ है तो उतना चलेगा, लेकिन बड़ा टैटू है तो रिजेक्ट कर दिए जाओगे आप गाइस, और ज़्यादा कुछ इसमें देखी नहीं जाएगी। नेक्स्ट है हाइट का, क्योंकि इंडियन नेवी है तो हाइट का प्रॉब्लम हो बन जाता है दिमाग में कैंडिडेट का, तो कमेंट करते हैं। तो गाइस हाइट और वेट का ऐसा कुछ इशू नहीं होगा, आपका जितना भी हाइट हो आप बिल्कुल बेफिक्र होके यहाँ पर जाएं डीवी के लिए, हाइट के लिए और वेट के लिए कोई दिक्कत नहीं, चेस्ट के लिए भी कोई दिक्कत नहीं। बात होगी यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट की, तो चलिए मैं यहाँ पे परफॉर्मा दिखा देता हूँ आपको, चूँकि मैं ये ऑफिशियल बता देता हूँ आपकी परफॉर्मा क्या होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेट में यहाँ पे सारी चीज़ें की डॉक्यूमेंट्स आपको मिल जाएगी, जैसे कि देख सकते हैं फिजिकल की है जो सर्टिफिकेट डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए फॉर एज रिलैक्सेशन, तो यही आपकी एज रिलैक्सेशन है, जो भी एज रिलैक्सेशन वाले कैंडिडेट इसे डाउनलोड करेंगे। डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट कोई सारी की होगी, मैं बता देता हूँ पहले, ई डब्ल्यू एस वालों के लिए, ये एक्स सर्विस वन वालों के लिए और लेटर अंडर टेकिंग वालों के लिए यहाँ पर दी गई है। और यहाँ पर आपको मिल जाएगी ओ बी सी सर्टिफिकेट, वो ये आपकी एस टी एस सी, तो अगर आप ओ बी सी सर्टिफिकेट हैं तो इसे डाउनलोड करेंगे आप। और बिल्कुल ये परफॉर्मा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा गाइस, बिल्कुल इसी तरह परफॉर्मा को आप ओबीसी सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। और इसी परफॉर्मा आपका बना हुआ है तो दैट्स गुड, नहीं तो ये आपको क्रिएट करके यानी यही बनवाना पड़ेगा, ध्यान रखें। बिल्कुल यही वाली ये ओबीसी है।
और ये आपका S T S C certificate है, तो ये भी देख लीजिएगा, इसे भी बनवाना है आपको और सारी चीज़ें क्रिएट कर लीजिएगा। फॉरफॉर्मा यही हुआ, यही लेके जाइएगा, आराम से बना देगा वो। ये डिसेबिलिटी कैंडिडेट के लिए वालों के लिए मैं दिखा देता हूँ, जो भी होंगे ये बनवा लीजिएगा। तो होपफुली ये आपको पता चल गया होगा कि ओबीसी एसटी सर्टिफिकेट आपको क्या परफॉर्मा होगा। और ध्यान रहे इसमें आपका सेंट्रल का है तो बहुत ही अच्छा, लेकिन आपका स्टेट का भी है तो भी चलेगा, स्टेट और सेंट्रल दोनों चलेगा, इसमें कोई भी यहाँ पर सुनवाई नहीं होगी। आप जो भी लेके जाइएगा आपकी डीवी क्लियर हो जाएगी। तो ये ज़रूर ध्यान रखें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि बिकॉज कोविड का इशू के कारण कई सारे ऑफिसेस बंद हैं, तो अभी बनने के लिए भी काफ़ी बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे क्रिएट हो जाता है स्टूडेंट के लिए। तो इंडियन नेवी भी ये समझती है और आराम से इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। S T S C caste certificate को लेकर आपका दोनों में से किसी का भी आपका चलेगा। अब डिस्कस करते हैं मेडिकल फिटनेस को लेकर, खास करके मेल और फीमेल में आपका क्या इशू होगा। देखिए गाइस, मेल फीमेल यहाँ पर देखिए सबसे बड़ा दिक्कत तो हो जाता है मेडिकल फिटनेस में कि हाइट, चेस्ट वगैरह और आपकी यहाँ पर वेट की, तो ये सब चीज़ की परफॉर्मा यहाँ पे मैंडेटरी रखी ही नहीं गई है, तो इसका टेंशन ही लेना है। उसके बाद मेडिकल आपको बनवाना कैसे है, तो मेडिकल आपका वहाँ नहीं होगा, मेडिकल आपको क्लियर करके ही यहाँ से ले जाना होगा। किसी भी गैजे ऑफिसर यानी कि गैजे डॉक्टर को आपको पकड़ना होगा, जो कि सेंट्रल हॉस्पिटल हो, वहाँ के किसी एकदम डेजिग्नेटेड एकदम बिल्कुल ही गवर्नमेंट आपका डॉक्टर होना चाहिए और उनसे कांटेक्ट करें। उसके बाद आपको अपना एक परफॉर्मा तैयार करें। मैं जब इसकी रिजल्ट आएगी ना तो उस दिन मैं सेंड कर दूंगा कि आपको मेडिकल सर्टिफिकेट कैसे रेडी करवाना है, क्योंकि पहले करवा सकते हैं या फिर आप जाइएगा वहाँ डायरेक्टली तो आपको कर देगी। जितने भी नॉर्मल चेकअप होती है सारी आप वहाँ पे करवा लीजिएगा, जो भी ले चार्ज करे वगैरह भी, लेकिन आपको यहीं से बनवा के ले जाना होगा। ये समझिएगा, कोई भी स्टूडेंट ये ना समझे प्लीज़ कि वहाँ जाके मेरा मेडिकल होगा, ऐसा नहीं होगा। सब कुछ यहाँ से बनवा के ले जाके आपको देना होगा। मेडिकल आपका खुद कर लीजिएगा अपना, वहाँ पे जाके केवल डॉक्टर साइन कर देंगे, उसके बाद आपको ले जाना है। तो ये बड़ा इशू था, मेडिकल वहाँ होगा या यहाँ होगा, तो मेडिकल आप खुद से करा के सर्टिफिकेट जाकर आपको दे देना होगा वहाँ पे। वहाँ आपका कुछ भी चेकअप नहीं किया जाएगा, सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाएगा। जरा से भी मिस्टेक लगी डॉक्यूमेंट्स में तो इंडियन नेवी रिजेक्ट करने में समय नहीं लेती है गाइज। तो ये सब चीज़ें का ध्यान रखें जो मैंने बताई है, और जो भी चीज़ आपको डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। और यही सब जनरल इन्फॉर्मेशन है, होपफुली सारी समझ आ चुका होगा। मैं बता रहा हूँ, कुछ डाउट हो कमेंट ज़रूर करें। होपफुली वीडियो लगी यूजफुल लगी हो, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।